हेलो फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स आज हम हिस्ट्री का एंशंट पीरियड के बारे में हम डिस्कस करेंगे, जिसमें magadh empire के बारे में हम डिस्कशन स्टार्ट कर रहे हैं। और उसके बाद धीरे-धीरे एंशंट मिडाइवल मॉडर्न के तरफ चलेंगे। तो सबसे पहले हम magadh empire के बारे में हम देखेंगे, magadh empire से क्या चीज़ हमारे रिलेटेड है और क्या चीज़ हमारा, हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं magadh empire में कि सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में जो हमारा आयरन का इतना ज़्यादा यूज हुआ था उत्तर प्रदेश और बिहार के इलाके में, जिससे कि हमारा जो एक्स्ट्रा जो प्रोडक्शन जो था, जो प्रिंसेस के द्वारा जो कलेक्ट किया जाता था, वो हमारा मिलिट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव नीड्स को पूरा करने के लिए जाता था। यहाँ से ही हमारा जनपद का कॉन्सेप्ट स्टार्ट होता है। और जो इंडियन टेरिटरी जो था, वहाँ सोलह महाजनपद का बात होता है। वहाँ पे सिक्सटीन महाजनपद थे, जो कि जिनको हम सुदासा महाजनपद भी कहा कहते हैं। इनको अंग-, अंगुत्तरम निकाय में भी मेंशन्ड है, जो कि एक सुत्त पिटक का पार्ट है। सुत्त पिटक बुद्धिस्ट लिटरेचर से रिलेटेड है हमारा। और इसमें जो सबसे पहले जो डायनेस्टी जो आती है magadh empire का, वो हमारा है हर्यक डायनेस्टी। हर्यक डायनेस्टी में हम बात करेंगे कि जो हमारा फर्स्ट रूलर है वो हर्यक डायनेस्टी का बिंबिसार होता है, जो इस डायनेस्टी को क्या है फाउंडर भी है। उन्होंने क्या है अपना जो कैपिटल जो है वो हमारा वो उसने क्या है राजगीर को क्या है शिफ्ट किया था। और राजगीर का पुराना नाम गिरिव्रज के नाम से भी हम जानते हैं। बिंबिसार ने जो शासन करने का जो प्रोसीजर जो फॉलो किया था वो मैट्रिमोनियल अलायंसेस करके और अपने पावर को स्ट्रेंथ करने का कोशिश किया। इन्होंने इनकी तीन पत्नियां थीं, जिसमें पहली जो उनकी फर्स्ट वाइफ जो है वो आपको कोसल के राजा की बेटी थी और क्या जिस और प्रसेनजित की बहन थी। जो सेकंड वाइफ थी जिनका नाम था छेलना, वो लिच्छवी प्रिंसेस, लिच्छवी प्रिंसेस की थी, जो कि वैशाली से थे, जो कि आगे चलकर अजातशत्रु को जन्म देती हैं। और उनकी जो थर्ड वाइफ थी जो कि आपका मद्रा क्लैन, जो पंजाब के मद्रा क्लैन थे, उनकी बेटी थी, जो इनकी तीन थर्ड, अ, वाइफ थी। तो हम ये देखते हैं कि इनके पास इनकी तीन पत्नियां थी और ये ऐसे ऐसे राजाओं से, राजाओं की लड़कियों से शादी किए थे जिनको इनको राज करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आए, और दिक्कत आता भी था तो उन लोग क्या करते थे, सपोर्ट करते थे।
अजात शत्रु जो कि बिंबिसार का क्या है बेटा थे, उन्होंने क्या है आपका न्यू कैपिटल का फाउंडेशन रखा था जिसको पाटलिग्राम के नाम से जानते हैं। इन्होंने क्या किया कि लिच्छवी नरेश को एक 16 ईयर बैटल था, उसमें इन्होंने क्या है उन डिफीट किया। और महावंश महावंश के अकॉर्डिंग बात करें तो अजात शत्रु जो थे उन्होंने धातु चैत्य का भी क्या है निर्माण करवाया था। और धातु चैत्य एक ऐसा, धातु चैत्य चैत्य एक ऐसा बिल्डिंग था, एक ऐसा केव था जिसमें प्रेयर करने के लिए रूम बनाया जाता था, जहाँ पे लोग, और मेनली ये बौद्ध धर्म से रिलेटेड था और वहाँ पे प्रे किया जाता था। पाटलिग्राम के चारों तरफ इन्होंने ऐसे ऐसे धातु चैत्य का निर्माण करवाया था। और हम आपको बता दें कि अजात शत्रु जो थे वो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल को भी पैट्रोनाइज किए थे। अजात शत्रु, ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल को भी पैट्रोनाइज किए थे। अगर हम बुद्धिस्ट काउंसिल के बारे में बात करें तो ये बहुत ही एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो जाता था, हो जाता है कि चार बुद्धिस्ट काउंसिल हुए हैं जिसमें first, second, third and fourth. First Buddhist council जो है उसका आपका जो रूलर जो थे, जो अजात शत्रु ने पैट्रोनाइज किए हैं, और उनका प्रेसिडेंट जो था वो आपका था महाकस्पा। सेकंड जो बुद्धिस्ट काउंसिल है वो काल अशोक के द्वारा किया गया है और इसका प्रेसिडेंट जो है साबाकामी। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो कि अशोका के द्वारा पैट्रोनाइज किया गया था और उसके प्रेसिडेंट जो थे वो Moggaliputta Tissa. And fourth Buddhist council जो कि कनिष्क के द्वारा था, जिनके प्रेसिडेंट वासुमित्र थे। ये इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि first, second, third and fourth किन किन प्लेस पे किया गया। फोर फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल राजगीर में किया गया, सेकंड वैशाली, थर्ड पाटलिपुत्र और फोर्थ कश्मीर। तो याद करने का एक ट्रिक है, आप प्लेस को याद कर सकते हैं आर भी पी के, ऐसे याद रखिए आर भी पी के, आर से राजगीर, बी से वैशाली, पी से पाटलिपुत्र और के से कश्मीर। और जो इसका रूलर है उसको याद करने का ट्रिक है आजकल आशिक, आजकल आशिक, आज से आजात शत्रु, काल से कालाशोक, आशिक में ए एस भी आ रहा है, के भी आ रहा है, तो अशोका और कनिष्क आप याद कर सकते हैं। और प्रेसिडेंट का याद करने का ट्रिक है महासभा से मुक्ति। महासभा से मुक्ति मीन्स महा से महाकस्पा, सभा से सभा कामी और मुक्ति से आपको मोगलीपट्टम और वासुमित्र।
आप यहाँ से याद ऐसे कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है जैसे भी याद करें। तो हम बात करते हैं कि अजातशत्रु ने क्या है कि फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल को पेट्रोनाइज किया था। अजातशत्रु जो थे उनके बेटे हुए जो कि उदयन हुए, जो कि क्या है पाटलिपुत्र से राज किए थे, जिनका आज के डेट में पटना के नाम से जाना जाता है। और जो हर एक डायनेस्टी का जो लास्ट रूलर थे जिनका नाम था उदयन के बेटा थे जिनका नाम था नागदशक। और हर एक डायनेस्टी का के बाद जो हमारा डायनेस्टी आता है जिसको बोलते हैं आपको शिशुनाग डायनेस्टी। और शिशुनाग डायनेस्टी जो था, या बेसिकली इसको नाग डायनेस्टी भी बोलते हैं, तो शिशुनाग डायनेस्टी, शिशुनाग डायनेस्टी जो था वो आपको वैशाली से रूल करते थे। तो शिशुनाग ने क्या है इस डायनेस्टी को फाउंड किया था और उन्होंने वैशाली से रूल करना स्टार्ट किया। इनका जो ग्रेटेस्ट जो अचीवमेंट है शिशुनाग का, वो अवंती का जो पावर है उनको, उसको इसने डिस्ट्रक्ट किया और जो कैपिटल जो था वो क्या है उज्जैन बनाया। कालाशोक जो थे, जो शिशुनाग के पुत्र थे कालाशोक, जो कि सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल को पेट्रोनाइज किया। तो याद रखिएगा, first Buddhist council patronized by Ajatashatru and second Buddhist council patronized by Kalashoka. Okay, and first Buddhist council held on Rajgir and second Buddhist council held on Vaishali, RVPK. And the last emperor of the Shishunaga dynasty Nandivar, Nandivarman. And the third dynasty जो स्टार्ट होता है जिसका नाम है नंदा डायनेस्टी। नंदा डायनेस्टी जो कि मगध का बहुत ही पावरफुल डायनेस्टी हुआ करती थी जिसका नाम था नंदा डायनेस्टी। और ये नंदा डायनेस्टी का जो फाउंडर थे जिनका नाम था महापद्म नंदा। महापद्म नंदा ने नंदा डायनेस्टी को फॉर्म किया था और इन्होंने पाटलिपुत्र से क्या है रूल किया था। तो अभी हम आपको बताएं हर्यक डायनेस्टी, शिशुनाग डायनेस्टी और यहाँ पे नंदा डायनेस्टी। तो हर एक डायनेस्टी में आप देख रहे हैं राजगीर से रूल किया जा रहा है, शिशुनाग डायनेस्टी में वैशाली से और नंदा डायनेस्टी में हमारा मगध से, ए, पाटलिपुत्रा से, सॉरी नंदा डायनेस्टी में हमारा पाटलिपुत्रा से शासन किया जा रहा है। तो नंदा डायनेस्टी में जो dhananda थे वो जो नंदा डायनेस्टी का एक राजा थे जिनका नाम क्या था dhananda. dhananda जो थे वो आपको अलेक्जेंडर जब अटैक किया था इंडिया में 327 326 बीसी के समय, उसी के उन्हीं के कंटेम्प्ररी थे जिनका नाम था क्या है dhananda. dhananda के एक मिनिस्टर थे जिनका नाम था अमात्य राक्षस। याद रखिएगा dhananda के मिनिस्टर का जो नाम था अमात्य राक्षस और इन्हीं की लड़की थी जिनका नाम था सुवासिनी। और ये सुवासिनी का प्रेम होता है chandragupta maurya के साथ, जो हम आगे हम देखेंगे। तो थोड़ा हम सिकंदर के बारे में पढ़ लेते हैं। सिकंदर जो है वो, जिनको हम अलेक्जेंडर के नाम से भी जानते हैं, वो इंडिया आया था खैबर पास के हेल्प से। खैबर पास के थ्रू इंडिया आया था 326 बीसी के समय। इन्होंने क्या किया था कि इंडस रिवर में क्या है, एक ब्रिज का भी निर्माण करवाया था, जो कि आपको वहिंद के वहिंद के पास एक ब्रिज का, इंडस रिवर पे ब्रिज का निर्माण करवाया था। अलेक्जेंडर ने जो है वो सबसे पहला मिला था एमबी से, जो कि तक्षशिला के किंग थे उस समय। इन्होंने पोरस के साथ क्या लड़ाई किया और पोरस के राजा को हराया, जो कि क्या है झेलम और चेनाब के बीच क्या है वो राज करते थे। उनके बाद क्या होता है कि इनके जो आर्मी जो होती है वो बीस नदी को पार करने से इनकार कर देती है और उस समय चंद्रगुप्त सिकंदर जो है वो वापस लौट जाते हैं और इनकी जो मृत्यु जो है थर्टी टू ईयर की एज में बेबीलोन में क्या है इनकी हो जाती है। उसके बाद जो स्टार्ट होता है मौर्य डायनेस्टी का, और मौर्य डायनेस्टी का जो टाइम पीरियड है वो 321 से 185 बीसी तक होता है। ध्यान से सुनिएगा, मौर्य डायनेस्टी जिनका मेन खेल खेले हैं chandragupta maurya, चाणक्य, जो कि chandragupta maurya के क्या है गुरु थे। चाणक्य को याद रखिएगा विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं। तो जो आपका मौर्यन एज का जो सोर्स है, कहाँ से हमको पता चलता है कि मौर्यन एज के बारे में क्या जानकारी मिलती है, तो इनके सोर्स जो है बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं, जैसे आपका जातक हो गया, उससे हमको जानकारी मिलती है। श्रीलंकन टेक्स्ट है जिसका नाम है आपको महावंशा, दीपावंशा, यहाँ से भी हमें मौर्यन एज के बारे में पता चलता है। पुराण है जो भी क्या है मौर्यन एज को बारे में मेंशन करते हैं। उसके बाद क्या अर्थशास्त्र है जो कि कौटिल्य के द्वारा लिखा गया था, जो कि एक संस-, क्लासिकल संस्कृत है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है मौर्यन डायनेस्टी का। ये आपको अर्थशास्त्र जो है कौटिल्य के द्वारा लिखा गया बुक है, जो कि पॉलिटिको इकोनॉमी से रिलेटेड है, पॉलिटिको इकोनॉमी से रिलेटेड है। याद रखिएगा, एक हमारा बुक है जिसका नाम है इंडिका, जो कि मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया है। ये भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स देता है जिसमें मौर्यन एज के बारे में इंडिका में बहुत कुछ मेंशन किया गया है। यहाँ राज कैसे होता था, राजा कैसे राज करते थे, यहाँ के लोग कैसे थे, यहाँ कैसे काउंसिल था, कैसे एग्रीकल्चर में कैसे क्या यहाँ पे सिचुएशन था, क्या सिस्टम था, इकोनॉमी सिस्टम क्या था, पॉलिटिकल सिस्टम क्या था, कल्चर यहाँ का कैसा था, ये सब चीज़ इंडिका में मेंशन किया गया है मेगास्थनीज के द्वारा। मुद्र राक्षस जो एक हमारा बुक है जो विशाख दत्त के द्वारा कंपाइल्ड किया गया है संस्कृत लैंग्वेज में, जो chandragupta maurya के द्वारा कैसे वो नंद को, मतलब नंद डायनेस्टी को कैसे वो डिफीट किए हैं और कैसे वो सब चीज़ मुद्र राक्षस में कंपाइल्ड किया गया है। विशाख दत्त जो थे वो आपको पोस्ट गुप्ता पीरियड में क्या है रहते थे।
एक और है आपका सोमदेव का कथा सरिता सागर, सेमेंदर का है बृहद्रथ मंजारी और कल्हन का राजतरंगी। याद रखिएगा सब बुक का भी नाम बहुत पूछता है। सोमदेव का कथा सरिता सागर, सेमेंद्र का बृहद्रथ मंजारी और कल्हन का राजतरंगिणी, ये सब जो है जो मौर्यन एज के बारे में क्या है सोर्स बताते हैं। तो सबसे पहले जो राजा थे जिनका नाम था chandragupta maurya। chandragupta maurya की एक प्रेमिका थी जिसका नाम था सुभाषिनी, और सुभाषिनी जो थी वो आपकी आमत्य राक्षस जो कि बताए थे हम आपको महापद्म नंदा के, महाप नंदा डायनेस्टी के एक रूलर थे जिनका नाम था dhananda, उन्हीं के मिनिस्टर थे। और dhananda ने फोर्सफुली सुभाषिनी से क्या है शादी कर ली। उसके बाद क्या है जो चंद्रगुप्त, chandragupta maurya के जो भी chandragupta maurya के जो हेल्प किए थे उनका नाम क्या था कौटिल्य। और बोला जाता है कि जो चाणक्य जो थे जिनको कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है, चाणक्य जो सबसे पहले dhananda के ही दरबार में रहते थे और dhananda ने इनको अपने कोर्ट से, dhananda ने चंद्रगुप्त, dhananda ने कौटिल्य को अपने कोर्ट से निकाल दिया था और उसी का बदला लेने के लिए जो कौटिल्य थे वो चंद्रगुप्त से मिले और उनको इस तरीके से शिक्षा दिए ताकि वो dhananda से बदला अपना ले पाए। chandragupta maurya के समय में ही क्या होता है कि सेल्यूकस ने अपना एक एम्बेसडर जो कि मेगास्थनीज था उनको chandragupta maurya के दरबार में भेजे थे, जो कि अपना बुक जो है उनका मेगास्थनीज का इंडिका उसमें सब चीज़ का वर्णन किए हैं और मेगास्थनीज जो थे वो chandragupta maurya के ही दरबार में रहते थे। उसके बाद क्या होता है कि एक ग्रीक सोर्स है जिसमें chandragupta maurya को सेंड्रोकोटस के नाम से भी जाना जाता है और chandragupta maurya ने बहुत अच्छे अच्छे भी काम करवाए हैं, जो कि जूनागढ़ रुइंस, रॉक इंस्क्रिप्शन बताता है कि वो सुदर्शन रीजन जो था, जो आपको सुदर्शन रीजन में, सौराष्ट्र रीजन में सुदर्शन लेक का भी निर्माण करवाए थे chandragupta maurya, जो कि इरिगेशन पर्पस के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। उसके बाद लास्ट में chandragupta maurya जैनिज्म को अपना लेते हैं और एक जैनिज्म का एक, अ, अ, सेंट रहते हैं जिनका नाम था भद्रबाहु, और उन्हीं के साथ क्या है चले जाते हैं कर्नाटक और श्रवणबेला में अपना ज़िंदगी का आखिरी सांस लेते हैं। श्रवणबेला जो कि मैसूर के पास स्थित है और वहाँ पे इनकी ज़िंदगी स्टारवेशन के थ्रू ख़त्म हो जाती है। उसके बाद इन्हीं के बेटा राजगद्दी संभालते हैं जिनका नाम था बिंदुसार, जो कि इनका टाइम पीरियड 297 से 272 बीसी तक रहता है। और चंद्रगुप्त जो थे उनका बेटा जो बिंदुसार जो था उनको बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट नाम से जो हमारे इतिहासकार है डिफरेंट डिफरेंट नाम से उसको बुलाते थे, जानते थे, वर्णन किए हैं उनके बारे में, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है अमित्र घात इनको बोला जाता था। बिंदुसार को अमित्र घात बोला जाता था, जिसका लिटरली मीनिंग होता है किलर ऑफ इनेमीज। ओके, तो बिंदुसार जो थे वो अपने जो उनके बड़े बेटे थे जिनका नाम था सुसीमा, उसको तक्षशिला का वायसराय अपॉइंट किए थे, और उनके एक और बेटे थे जिनका नाम था अशोका, जिन उनको उज्जैन का वायसराय अपॉइंट किए थे। इन्होंने अपने बॉर्डर को एक्सपेंड किया south India up to Karnataka तक। साउथ इंडिया में इन्होंने अपने बॉर्डर को अप टू कर्नाटक तक एक्सपेंड किया। इसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने, इन्होंने पूछा था जो भी एक ग्रीक किंग थे उससे, उनसे इन्होंने पूछा था, एक मतलब मांगा था wine, dry figs and sophist. Dry figs हमारा सूखा अंजीर को बोलते हैं, वाइन तो जान ही रहे हैं, और सोफिस्ट जो थे वो आपको एक फिलोसफर को, इसमें ग्रीक किंग ने पहले दो के लिए मंजूरी दे दिए थे, बट क्या है ना जो थर्ड वाला सोफिस्ट था इनको इन्होंने रिफ्यूज कर दिया था। जो हमारा याद रखिएगा कि तक्षशिला में इनके समय में क्या हुआ था कि वहाँ पे ब-, बहुत ही बड़े पैमाने पे वहाँ एक मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, जिसको सप्रेस्ड करने के लिए बिंदुसार ने फाइनली अशोका को भेजे थे, जो कि जाकर वहाँ पे जो मूवमेंट हो रहा था उसको क्या है सप्रेस्ड किए थे। बिंदुसार जो थे वो आजीविका संप्रदाय को फॉलो करते थे, आजीविका संप्रदाय को फॉलो करते थे। और इसके बाद जो बिंदुसार के बाद जो कहानी है great ashoka की कहानी है, जो कि अशोका का शासन 272 से 232 बीसी तक चला है, जो कि 40 ईयर तक लगभग शासन किए हैं। फर्स्ट 8 ईयर जो अशोका बहुत ही रूल्ड तरीके से, बहुत ही क्रूएल तरीके से वो रूल्ड करते थे, और जो कि अपने डिसिप्लिन को क्या है मेंटेन करते थे। इनकी माँ का नाम सुभद्रांगी, जो कि इनकी माँ का नाम था, जिस या इनको एक और नाम से भी जाना जानते हैं, जिसका नाम है जनपद कल्याणी। 260 बीसी में क्या होता है कि अशोक ने कलिंग वार लड़ा, जिसमें इन्होंने बहुत सारे लोगों की हत्या की। अशोका जो कि फर्स्ट किंग थे इंडियन हिस्ट्री में, जिन्होंने अपना रिकॉर्ड को पत्थरों पे इंग्रेवेट करवाया था, पत्थरों पे इन्होंने खुदवा कर लिखवाया था, जो कि पूरे इतिहास में सबसे पहले राजा ये थे। इन्होंने क्या किया कि जो कलिंग वार में इतने मैस्केयर हुए थे, इतने लोग मारे गए थे, इसके कारण वो अपना जो विक्ट्री का जो मेथड था उन, उसने चेंज कर लिया। उन्हें बताया कि अगर हमको जीतना है तो मार और कहने के युद्ध से नहीं, बल्कि उसको हम दूसरे तरीके से हम विक्ट्री कर सकते हैं। तो उसके बाद ये पैसिफिस्ट हो जाते हैं और बहुत ही पोलाइट रूलर के नाम से जाने जाते हैं, इसीलिए इनका नाम great ashoka के नाम से जान, जानते हैं। इन्होंने जो रूल किया है एक ट्रू मोनार्क के जैसा रूल किया है अपने रेन में। इन्होंने क्या है, सबसे पहले इन्होंने लुम्बिनी विजिट किया। लुम्बिनी विजिट किया जो कि आपका बुद्धा का बर्थ प्लेस है। इन्होंने बहुत सारे एडिक्ट इशू किए, जिसमें एक रुमिंदी पिलर एडिक्ट है जो कि लुम्बिनी के पास था। इन्होंने इसमें जो वहाँ के जो टैक्स था उनको रिड्यूस कर दिया। पहले जो टैक्स वन बाई सिक्स था उसके जगह पे one by ten, one by eighth कर दिया गया। जो लुम्बिनी के जो भी पीपल थे उनका टैक्स वन बाई सिक्स से रिड्यूस करके वन बाई एट कर दिया गया। और इसलिए किया गया क्योंकि लुम्बिनी जो था वो आपको शाक्य मुनि का बर्थ प्लेस, शाक्य मुनि जो कि बुद्धा से रिलेटेड है, उनका बर्थ प्लेस था। और भी जो वहाँ के जो टैक्स जो थे होल एम्पायर में, वो जितना हो सके उन, उसके टैक्स को इन्होंने रिड्यूस करने का कोशिश किया था। अशोका की तीन रानियां थी जिसका नाम था असंधि माता, करुआ, करुआकी और पद्मावती। तीन इनकी रानियां थी। और इनके जो लड़के थे जिनका नाम है आपको महेंद्र, तिवारा, कुणाल एंड जौलाका। ये चार इनके बेटे थे और इनकी दो बेटियां थी जिनका नाम था संगमित्रा और चरुमाती। चरुमाती जो थी वो नेपाली किंग से क्या है, शादी हो जाता है उसका। उसके बाद महेंद्र और संगमित्रा जो थे वो बुद्धिस्ट हो जाते हैं और इनको श्रीलंका भेजा जाता है बुद्धिज्म को प्रोपागेट करने के लिए। श्रीलंका जिसको पहले हम सिलोन के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद जैसे ही अशोका का डेथ होता है 232 बीसी में, तो जो मौर्यन एम्पायर जो था वो लंबे समय तक वो चल नहीं पाता है और जो होल एम्पायर जो है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। पहला पार्ट ईस्ट पार्ट और दूसरा पार्ट हमारा वेस्ट पार्ट। जो ईस्टर्न पार्ट है जो कि अशोका के ग्रैंड सन थे जिनका नाम था दशरथ, उनके द्वारा गवर्न किया जाता है। और जो वेस्टर्न पार्ट है जो कुणाल के द्वारा, जो कुणाल जो कि अशोका के बेटे थे उनके द्वारा गवर्न किया जाता है। इस डायनेस्टी का, मौर्यन डायनेस्टी का जो लास्ट रूलर थे जिनका नाम था बृहद्रथ, जो कि मौर्यन डायनेस्टी का लास्ट रूलर थे और उनको उन्हीं का एक कमांडर इन चीफ जिनका नाम था पुष्यमित्र शुंग, उनके द्वारा हत्या कर दी जाती है। और यहाँ पे मौर्यन डायनेस्टी का अंत हो जाता है और उसके बाद क्या है, शुंगा डायनेस्टी का स्टार्टिंग हो जाता है। और भी चीज़ हम जानेंगे, इनके अशोका का क्या-क्या इंस्क्रिप्शन है, मौर्यन इकोनॉमी के बारे में जानेंगे, पॉलिटी के बारे में जानेंगे, इनका सोसाइटी और कल्चर कैसा था, इनका आर्ट एंड आर्किटेक्चर कैसा था, लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू।